भारत का मैजिक दुनिया को दिखाने में मदद करेगा। मेरे प्यारे देश्वाचियों, मैं आप सभी के लिए एक छोटी सी ओडियो क्लिप प्ले कर रहा हूँ। एक ऐसा कारिकरम जिसमें हम बात करेंगे क्वेद भारत संस्कृति के बारे में और उस रिष्टे के बारे में जो दोनों देशों को अलग-अलग शेत्रों में जोड़ता है। इस रेडियो कारिकम को सुनकर आप भी हैरत में पड़ गए ना तो आईए आपको इसके पीछे की पूरी बात बताते हैं। दरसल ये कुवेद रेडियो के एक प्रसारण की क्लिप है। अब आप सोचेंगे कि बात हो रही है कुवेद की तो वहां हिंदी कहां से आगी। दरसल कुवेद सरकार ने अपने नेशनल रेडियो पर एक विशेश कारिकम शुरू किया है। और वो भी हिंदी में कुवेद रेडियो पर हर रविवार को इसका प्रसारण आधे गंटे के लिए किया जाता है। इसमें भारतिय संस्कृती के अलग-अलग रंग शामिल होते हैं। हमारी फिल्म में और कला जगत से जूड़ी चर्चाएं वहां भारतिय समुदाय के बीच बहुत लोग-प्रिय हैं। मुझे तो इहां तक बताया गया है कि कुवेद के स्थानिय लोग भी इसमें खूब दिल्चस्पी ले रहे हैं। मैं कुवेद की सरकार और वहां के लोगों का रजय से धन्यवाद करता हूं जिनों ने ये शांदार पहल की है। साथियों अद दुनिया भर में हमारी संस्कृति का जिस तरह गवरवगान हो रहा है उससे किस भारतिय को खुशी नहीं होगी। अब जैसे तुर्कमेनिस्तान में इस साल मई में वहां के राष्टिय कवी की तिनसों भी जन्मेजनती मनाई गई है। इस अफसर पर पुर्कमेनिस्तान के राष्टिय ने दुनिया के 24 प्रसिद्ध कवियों की प्रतिवाओं का अनावरण किया। इन में से एक प्रतिमा की प्रतिवाओं का अनावरण किया। इन में से एक प्रतिमा गुर्देव रविंद्रना टाईगोर जी की भी है। ये गुर्देव का संमान है, भारत का संमान है। इसी तरह जून के महने में दो केरेबियाई देश सुरिनाम और सेंट विंसेंट एंड ग्रिनाडिस ने अपने इंडियन हेरिटेज को पूरे जोस और उत्षा के साथ सेलिबरेट किया सुरिनाम में हिंदुस्तानी समुदाय हर साल पांच जुन को इंडियन एराइवल डे और प्रवासी दीन के रुप में मनाता है यहां तो हिंदी के साथ ही बोजपूरी भी खूब बोली जाती है सेंट विंसेंट एंड ग्रिनाडिस में रहने वाले हमारे भारतिय मुल्के भाई बहनों के संख्या भी करीब 6,000 है उन सब को अपनी विरासत पर बहुत गर्व है एक जुन को इन सब ने इंडियन एराइवल डे को जिस दुमदाम से मनाया उससे उनकी ये भाउना साब जलकती हैं दुनिया भर में भारतिय विरासत और संख्यूति का जब ऐसा विस्तार दिखता है तो हर भारतिय को गर्व होता है साथ्यों इस महिने पुरी दुनिया ने दस्वे योग दिवस को भरपूर उत्सा और उमंग के साथ मनाया है मैं भी जम्मु कश्मीर के स्रीनगर में आयोजीत योग कारकम में शामिल हुआ था कश्मीर में युवाओं के साथ साथ बहनों बेटियों ने भी योग दिवस में बढ़ चटकर के हिस्सा लिया जैसे जैसे योग दिवस का आयोजन आगे बढ़ रहा है नए नए रेकॉर्ड्स बन रहे हैं दुनिया भर में योग दिवस ने कई शांदार उपलब्दियां हासिल की है साओधी अरब में पहली बार एक महिला अल हनौप साथ जी ने कॉमन योगा प्रोटोकल को लीड किया ये पहली बार है जब किसी साओधी महिला ने किसी में योगा सेशन को इंस्टरक किया हो इजिप में इस बार योग दिवस पर एक फोटो कम्पुटिशन का आयोजन किया गया निल नदी के किनारे रेड सी के बिचेच पर और पिरामिडों के सामरे योग करते लाखों लोगों की तस्वीरें भहुत लोगप्रिय हुई अपने मार्बल बुद्धा स्टेच्चू के लिए प्रसिद्ध म्यामार का मारा विजरा पैगोडा कम्प्लेक्स दुनिया में मशूर है यहां भी 21 जुन को शांदार योगा सेशन का आयोजन हुआ बहरीन में दिव्यांग बच्चों के लिए एक स्पेशल कैम्प का आयोजन किया गया स्री लंका में विनेशको हेरिटेज साइट के लिए मशूर गॉल्फ फोर्ट में एक यादगार योगा सेशन हुआ अमेरिका के नियॉर्क में आपजर्वेशन डेक पर भी लोगों ने योग किया मार्सल आइलेंड पर भी पहली बार बड़े स्तर पर हुए योग के कारकम में यहां के राष्पती जी ने भी हिस्सा लिया भुटान के थिम्पू में भी एक बड़ा योग दिवस का कारकम हुआ जिसमें मेरे मित्र प्रधानमंत्री टौब के भी शामूल हुए यानि दुनिया के कौने कौने में योग करते लोगों के विहंगम द्रश्य हम सब ने देखे मैं योग दिवस में हिस्सा लेने वाले सभी साथ्यों का रदय से आभाय व्यक्त करता हूँ मेरा आपसे एक पुराना आगरवी रहा है हमें योग को केवल एक दिन का अभ्यास नहीं बनाना है आप नियमित रुप से योग करें इससे आप अपने जीवन में सकारात्पक बदलाओं को जुरूर महसूस करेंगे साथ्यों भारत के कितने ही प्रोड़क्स हैं जिनकी दुनिया भर में बहुत डिमांड है और जब हम भारत के किसी लोकल प्रोड़क्स को ग्लोबल होते देखते हैं तो गर्व से भर जाना स्वाभाविक है ऐसा ही एक प्रोड़क्ट है अराकु कॉफी अराकु कॉफी आंदर प्रदेश के अलूरी सिताराम राजु जिले में बड़ी मात्रा में पैदा होती है ये अपने रीच फ्लेवर और अरोमा के लिए जानी जाती है अराकु कॉफी की खेती से करीब डेड़ लाख आदिवासी परिवार जुड़े हुए है अराकु कॉफी को नई उंचाई देने में गिरिजन कॉपरेट्व की बहुत बड़ी भूमी का रही है इसने यहां के किसान भाई बहनों को एक साथ लाने का काम किया और उन्हें अराकु कॉफी की खेती के लिए प्रोथसाहन दिया इससे इन किसानों की कमाई भी बहुत बड़ गई है इसका बहुत लाब कॉणा डोरा आदिवासिस हमुदाय को भी मिला है कमाई के साथ साथ उन्हें सम्मान का जिवन भी मिल रहा है मुझे आध है एक बार विशागा पत्नम में आंधर प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबु नाइडू गारू के साथ मुझे इस कॉफी का स्वाद लेने का मोखा मिला था इसके टेस्की तो पुछे ही मत कमाई की होती है कॉफी अराकू कॉफी को कई ग्लोबल अवर्ड्स मिले है दिल्ली में हुई जी ट्वेंटी समिट में भी कॉफी च्छाई हुई थी आपको जब भी अवसर मिले आप भी अराकू कॉफी का अनद जुरूर ले चातियों लोकल प्रोडक को ग्लोबल बनाने में हमारे जम्मू कश्मीर के लोग भी पीछे नहीं है पिछले महेने जम्मू कश्मीर ने जो कर दिखाया है वो देश भर के लोगों के लिए भी एक मिशाल है यहां के पुलवामा से स्नोपीज की पहली खेप लंदन बेजी गई कुछ लोगों को ये आइडिया सुझा कि कश्मीर में उगने वाली एक्जोटिक वेजिटेबल्स को क्यों ने दुनिया के नक्से पर लाया जाए बस फिर क्या था चकुरा गाउं के अब्दिल राशिन मिर्जी इसके लिए सबसे पहले आ गया है उन्होंने गाउं के अन्य किसानों की जमीन को एक साथ मिला कर स्नोपीज उगाने का काम शुरू किया और देखते ही देखते स्नोपीज कश्मीर से लंदन तक पहुंचने लगी इस सफरता ने जम्मु कश्मीर के लोगों की सम्रद्धी के लिए नए द्वार खुले हैं हमारे देश में ऐसे यूनिक प्रोड़क्स की कमी नहीं है आप ऐसे प्रोड़क्स को हैस्टेग माई प्रोड़क्स माई प्राइड के साथ जरूर शेर करें मैं इस विशे पर आने वाले मन की बात में भी चर्चा करूंगा आप सोच रहे होंगे कि मन की बात में अचानक संस्कृत में क्यों बोल रहा हूं इसकी बज़े है आज संस्कृत से जुड़ा एक खास अवसर आज 30 जुन को आकाश माने का संस्कृत बुलेटिन अपने प्रसारण के 50 साल पूरे कर रहा है 50 वर्सों से लगाता इस बुलेटिन ने कितने ही लोगों को संस्कृत से जोड़े रखा है मैं आल इंडिया रेडियो परिवार को बदाई देता हूं साथियों संस्कृत की प्राचीन भारतिय ज्ञान और विज्ञान की प्रगति में बड़ी भूमिका रही है आज के समय की मांग है कि हम संस्कृत को सम्मान भी दे और उसे अपने दैनिक जीवन से भी जोड़े आज कल ऐसा ही एक प्रयास बैंगलूरू में कई और लोग कर रहे हैं बैंगलूरू में एक पार्क है कब्बन पार्क इस पार्क में यहां के लोगों ने एक नई परंपरा शुरू किया है यहां हपते में एक दिन हर रविवार बच्चे, यूबा और भुजुर्ग आपस में संस्कृत में बात करते हैं इतना ही नहीं यहां वाद विवाद के कई शेसन भी संस्कृत में ही आविजित किये जाते हैं इनकी इस पहल का नाम है संस्कृत बिकेड इसकी शुरुवाग एक वेबसाइट के जरिये समस्टी गुबी जी ने की है कुछ दिनों पहले ही शुरू हुआ ये प्रयास बैंगलोग वाश्यों के बीच देखते ही देखते अप ही लोगप्रिय हो गया है अगर हम सब इस तरह के प्रयास से जुड़े तो हमें विश्व की इतनी प्राचिन और वैज्ञानिक भासा से बहुत कुछ सिखने को मिलेगा मेरे पहरे देख्वास्यों मन की बात के इस एपिसोड में आपसे जुड़ना बहुत अच्छा रहा अब ये सिलसिला फिर पहले की तरह चलता रहेगा अपसे एक सप्ता बाद पवित्र रथियात्रा की शुरुवात होने जा रही है मेरी कामना है कि महाप्रभु जगनात की एक रुपा सभी देश्वास्यों पर सदैव बनी रहे अमरनाथ यात्रा भी शुरू हो चुकी है और अगले कज़ दिनों में पंडरपुर वारी भी शुरू होने वाली है मैं इन यात्राओं में शामिर होने वाले सभी स्रधनों को शुपकामनाए देता हूँ आगे कच्छी नववर्ष असाड़ी बीच का त्योहार भी है इन सभी परवत त्योहारों के लिए भी आप सभी को धेर सारी सुपकामनाए मुझे विश्वात है कि पॉजिटिविटी से जुड़े जन भागीदारी के ऐसे प्रयासों को आप मेरे साथ अवश्य शेर करते रहे मैं अगले महिने आपके साथ फिर से जुड़ने की प्रतिक्षा कर रहा हूँ तब तक आप अपना भी अपने परिवार का ध्यान रखिए।